नमस्कार, आकाशवाणी से प्रस्तुत है समाचार प्रभात। तेलंगाना राष्‍ट्र समिति के अध्यक्ष के चंद्रशेखर राव आज तेलंगाना के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस विधायकों ने पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी को नया मुख्यमंत्री चुनने के लिए अधिकृत किया। खुदरा मुद्रास्फीति नवम्बर में पिछले सत्रह माह के सबसे निचले स्तर दो दशमलव तीन तीन प्रतिशत पर आई। राष्‍ट्रपति रामनाथ कोविंद ने म्‍यामां के पुनर्निर्माण और आर्थिक विकास में भारत की सहायता का भरोसा दोहराया। ब्रिटेन की प्रधानमंत्री टेरिजा मे ने कंजर्वेटिव पार्टी की नेता के तौर पर विश्वास मत हासिल किया। और भुबनेश्‍वर में हॉकी विश्वकप के क्वार्टर फाइनल में आज भारत का मुकाबला नीदरलैंड से होगा। समाचार प्रभात के साथ मैं विमलेंदु पांडे। तेलंगाना राष्‍ट्र समिति के अध्यक्ष के चंद्रशेखर राव आज तेलंगाना के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। वे दूसरी बार राज्य के मुख्यमंत्री बन रहे हैं। हैदराबाद में राजभवन में दोपहर बाद एक बजे समारोह में कुछ अन्य मंत्रियों को भी शपथ दिलाई जाएगी। बाद में मंत्रिमंडल का विस्तार किया जाएगा। छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में विधायकों ने कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी को विधायक दल का नेता चुनने का अधिकार दिया है। इन राज्यों में हुई विधायक दल की बैठक में एक प्रस्ताव पारित करके श्री राहुल गांधी को ये अधिकार दिया गया। छत्तीसगढ़ में कल रात हुई बैठक में पूर्व केंद्रीय मंत्री और विधायक चरणदास महंत ने एक प्रस्ताव पेश किया। इस बैठक में लोकसभा में कांग्रेस के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे पर्यवेक्षक के तौर पर मौजूद थे। मध्य प्रदेश में दो सौ तीस सदस्यों वाली विधानसभा में कांग्रेस को एक सौ चौदह और भाजपा को एक सौ नौ सीटें मिली हैं। हमारे संवाददाता ने बताया है कि कांग्रेस ने बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी के समर्थन से सरकार बनाने का दावा पेश किया है।
मध्य प्रदेश में सरकार बनाने के लिए विधायकों की जरूरी संख्या जुटने के बाद निर्वाचित कांग्रेस विधायकों ने बुधवार को मुख्यमंत्री का फैसला करने के लिए पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी को अधिकृत कर दिया। इसके पहले दिन भर आला कमान के पर्यवेक्षक ए के एंटनी की मौजूदगी में शीर्ष नेताओं के बीच विचार विमर्श चलता रहा। हालांकि इस बैठक में मौजूद सूत्रों का दावा है कि प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष कमलनाथ का नाम शीर्ष पद के लिए लगभग तय है। वहीं पार्टी सूत्रों ने बताया कि मुख्यमंत्री पद के लिए नेताओं की लॉबिंग के बीच कांग्रेस अध्यक्ष भी पार्टी कार्यकर्ताओं से आंतरिक मैसेजिंग ऐप के जरिए मुख्यमंत्री पद के लिए उनकी पसंद जान रहे हैं। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी राजस्थान के नवनिर्वाचित विधायकों की राय, केंद्रीय प्रेक्षकों की रिपोर्ट और ताजा राजनीतिक गठबंधन के आधार पर राजस्थान में विधायक दल के नेता के मुद्दे पर फैसला करेंगे। ब्यौरा हमारे संवाददाता से।
अब सबकी निगाहें इस बात पर है कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा, क्योंकि कांग्रेस कल शाम राज्य में सरकार बनाने का दावा पेश कर चुकी है। पद के दोनों प्रमुख दावेदारों अशोक गहलोत और सचिन पायलट के समर्थक अपने अपने पक्ष में निर्णय आने की उम्मीद लगाए बैठे हैं। अब आला कमान को यह तय करना है कि वह अनुभव को महत्व देता है या राज्य की कमान युवा शक्ति को सौंप देता है। जितेंद्र द्विवेदी के साथ सुदर्शन नाहर, आकाशवाणी समाचार, जयपुर।
इस बीच बहुजन समाज पार्टी प्रमुख मायावती ने राज्य में सरकार गठन में कांग्रेस को समर्थन देने का फैसला किया है। विधानसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी को छह सीटें मिली हैं। मिजोरम में श्री जोरमथंगा के नेतृत्व वाली नई मिजो नेशनल फ्रंट सरकार को आगामी शनिवार को शपथ दिलाई जाएगी। आइजोल में कल शाम राजभवन में राज्यपाल के राजशेखरन और श्री जोरमथंगा के नेतृत्व में एम एन एन एफ के एक शिष्टमंडल के साथ बैठक में ये फैसला किया गया। असम में सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी ने पंचायत चुनाव में अपनी पकड़ मजबूत कर ली है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि मतगणना जारी है।
अब तक घोषित परिणामों के अनुसार भाजपा ग्राम पंचायत सदस्य और अध्यक्ष, आंचलिक पंचायत सदस्य और जिला परिषद सदस्यों की आसन पर सबसे आगे है। पार्टी को अपने वरिष्ठ नेताओं के क्षेत्र में अच्छे परिणाम मिला है। पंचायत चुनाव में छब्बीस हजार से अधिक आसन है। प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष रंजीत कुमार दास ने कहा कि सर्बानंद सोनोवाल सरकार के अच्छे कार्यों के कारण पार्टी को चुनाव में अच्छे परिणाम मिला है। मानसपति शर्मा, आकाशवाणी समाचार, गुवाहाटी।
खुदरा मुद्रास्फीति की दर इस वर्ष नवंबर में पिछले सत्रह महीनों के सबसे निचले स्तर दो दशमलव तीन तीन प्रतिशत पर आ गई। सब्जी जैसी आवश्यक खाद्य वस्तुओं के मूल्य में कमी के कारण ऐसा हुआ। सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार पिछले वर्ष जून के बाद ये खुदरा मुद्रास्फीति का न्यूनतम स्तर है। पिछले लगातार चार महीनों में मुद्रास्फीति की दर रिजर्व बैंक के चार प्रतिशत के लक्ष्य के भीतर रही है। औद्योगिक उत्पादन सूचकांक इस वर्ष अक्टूबर में पिछले ग्यारह महीने के सर्वोच्च स्तर आठ दशमलव एक प्रतिशत पर आ गया। खनन, बिजली, विनिर्माण क्षेत्रों और पूंजी प्रवाह और उपभोक्ता वस्तुओं में तेजी के कारण ऐसा हुआ है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने म्यांमा को राष्ट्रीय सामंजस्य, पुनर्निर्माण और आर्थिक विकास की चुनौतियों से निपटने में भारत की सहायता का भरोसा दोहराया है। यांगून में भारतीय समुदाय से राष्ट्रपति ने कहा कि भारत म्यांमा की एकता और क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान करता है, जो भारतीय और क्षेत्रीय सुरक्षा के लिए भी जरूरी है। ब्यौरा हमारे संवाददाता से।
यांगून में भारतीय समुदाय के लोगों को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति ने कहा कि भारत म्यांमार के राष्ट्रव्यापी संघर्ष विराम समझौते का पूरा समर्थन करता है। उन्होंने आतंकवाद और चरमपंथियों की हिंसा को लोकतंत्र के लिए खतरा बताते हुए इससे निपटने के लिए समन्वित प्रयास पर जोर दिया। इससे पहले यांगून पहुंचने पर उन्होंने शहीद स्मारक जाकर शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। राष्ट्रपति की यात्रा को लेकर मीडिया को संबोधित करते हुए विदेश सचिव विजय गोखले ने कहा कि भारत और म्यांमार के संबंध किसी बाहरी कारक पर निर्भर न होकर अपने ऐतिहासिक संबंधों पर आधारित हैं। उन्होंने कहा कि म्यांमार भारत के साथ रक्षा संबंधों को सामरिक स्तर पर ले जाना चाहता है और भारत की सुरक्षा संबंधी चिंताओं को गंभीरता से लेता है। उन्होंने बताया कि भारत के सहयोग से निर्मित सित्वे बंदरगाह से शीघ्र ही जहाजों का संचालन शुरू हो जाएगा। अंशुमान मिश्रा, आकाशवाणी समाचार, यंगून।
ब्रिटेन में प्रधानमंत्री टेरिजा मे ने कंजर्वेटिव पार्टी के नेता के तौर पर विश्वास मत प्राप्त कर लिया है। उन्होंने एक सौ सत्रह के मुकाबले दो सौ मतों से जीत प्राप्त की। अब अगले एक वर्ष तक उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता। श्रीमती टेरिजा मे ने ब्रेग्जिट फैसला लागू करने का संकल्प व्यक्त किया है। अविश्वास प्रस्ताव यूरोपीय संघ से ब्रिटेन के अलग होने के फैसले से नाराज अड़तालीस सांसदों ने पेश किया था। राष्ट्र आज संसद भवन पर आतंकवादी हमले के शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित कर रहा है। दो हज़ार एक में आज ही के दिन ये आतंकी हमला हुआ था। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू आज सुबह संसद भवन में शहीदों को पुष्पांजलि अर्पित करेंगे। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहा है कि देश इन शहीदों को याद कर रहा है। उन्होंने कहा कि इनके प्रयासों से भारत में लोकतंत्र पर प्रहार नाकाम कर दिया गया। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने कहा है कि आज का दिन इन शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करने के साथ ये याद दिलाने का भी दिन है कि आतंकवाद के खिलाफ संगठित प्रयासों की आवश्यकता है। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने कल लोकसभा को बताया कि पाकिस्तान अब भी जम्मू कश्मीर के कुछ इलाकों पर गैर कानूनी और जबरन कब्जा जमाए हुए है। उन्होंने कहा कि इस साल तीस नवंबर को भारत ने पाकिस्तान से अपने अवैध कब्जे वाले भारतीय क्षेत्र को तत्काल खाली करने को कहा था, लेकिन इस पर पाकिस्तान की ओर से अब तक कोई जवाब नहीं आया है। एक लिखित उत्तर में विदेश मंत्री ने कहा कि पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर में भारत के करीब अठहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर नाजायज कब्जा किया हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पर्वतारोही अरुणिमा सिन्हा को कल अंटार्कटिका में माउंट विंसन पर विजय के लिए राष्ट्रीय ध्वज सौंपा। अरुणिमा ऐसी पहली दिव्यांग पर्वतारोही हैं जो एवरेस्ट पर्वत पर सफलतापूर्वक चढ़ चुकी हैं। उन्होंने कल नई दिल्ली में प्रधानमंत्री से मुलाकात कर उन्हें माउंट विंसन यात्रा की जानकारी दी। दक्षिण पूर्व बंगाल की खाड़ी पर बने हवा के कम दबाव के क्षेत्र के अगले चौबीस घंटों में सघन होकर गहरे दबाव में बदलने की आशंका है। चेन्नई में मौसम विभाग ने कहा है कि इसके दक्षिण आंध्र प्रदेश के निकट उत्तर पश्चिम और उत्तर तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों की ओर बढ़ने की संभावना है। इसकी वजह से शनिवार और रविवार को उत्तरी तमिलनाडु और दक्षिण तटीय आंध्र में ज्यादातर स्थानों पर वर्षा हो सकती है। कुछ स्थानों पर बहुत भारी बारिश होने की आशंका है। मछुआरों को इन इलाकों में समुद्र में नहीं जाने की सलाह दी गई है।
उत्तर प्रदेश में जौनपुर जिले के केराकत थाना क्षेत्र में एक सड़क दुर्घटना में तीन महिलाओं सहित छह लोगों की मृत्यु हो गई और पांच घायल हो गए। ये दुर्घटना उस समय हुई जब टायर फटने के बाद एक ट्रक सवारियों से लदे टेम्पो से जा रहे टेम्पो से टकरा गया। घायलों को वाराणसी और जौनपुर के अस्पतालों में भर्ती कराया गया है। रेलवे ने अगले महीने इलाहाबाद में होने वाले कुंभ मेले के लिए सात अरब रुपए की लागत से इकतालीस परियोजनाएं शुरू की हैं। इनमें से उनतीस परियोजनाएं पहले ही पूरी हो चुकी हैं और बाकी जल्दी ही पूरी हो जाएंगे। कुंभ मेले में आने वाले श्रद्धालुओं के लिए इलाहाबाद जिले के विभिन्न स्टेशनों से लगभग आठ सौ विशेष रेलगाड़ियां चलाए जाने का प्रस्ताव है। भुबनेश्वर में विश्व कप हॉकी प्रतियोगिता के क्वार्टर फाइनल में आज शाम सात बजे भारत का मुकाबला नीदरलैंड से होगा। पहले क्वार्टर फाइनल में बेल्जियम का मैच जर्मनी से शाम चार बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होगा। आकाशवाणी से दोनों मैचों का आंखों देखा हाल राजधानी चैनल और एफ एम और एफ एम रेनबो पर सुना जा सकता है। ये समाचार हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर भी उपलब्ध है। और अब आज के समाचार पत्रों की सुर्खियों के साथ हैं प्रियंका अरोड़ा।
धन्यवाद विमलेंदु। मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस विधायक दल के नेता का चयन अखबारों की बड़ी खबर है। जनसत्ता का शीर्षक है, तीन सूबों के मुख्यमंत्री पर फैसला आज। कांग्रेस विधायक दल ने पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी को दिया नेता चुनने का अधिकार। कौन बनेगा मुख्यमंत्री पर दैनिक भास्कर की टिप्पणी है, दिल्ली चुनेगी मुख्यमंत्री। अमर उजाला की सुर्खी है, आर्थिक और कृषि नीतियों में बड़े बदलाव की संभावना। मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में हार के बाद सरकार द्वारा किसानों को जोड़ने का प्रयास। दो हज़ार उन्नीस में आम चुनाव से पहले कृषि क्षेत्र में हो सकती है बड़ी घोषणा, न्यूनतम समर्थन मूल्य पर फसल बेचने की गारंटी। जनसत्ता ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हवाले से लिखा है, स्वास्थ्य पर खर्च बढ़ाएगा भारत। सहभागिता मंच सम्मेलन में प्रधानमंत्री ने कहा, सरकार सार्वजनिक स्वास्थ्य पर सकल घरेलू उत्पाद का ढाई प्रतिशत खर्च करने के लिए प्रतिबद्ध। अमर उजाला की अहम खबर है, हैकिंग से दिल्ली के वैट विभाग को दो सौ बासठ करोड़ रुपए की चपत। खातों और वैट विभाग के लॉगिन पासवर्ड को हैक करके चोरी को दिया अंजाम। बैंक की स्टेटमेंट में टैक्स की रकम दिखा दी गई पर वास्तव में जमा नहीं हुई। साढ़े आठ हजार से अधिक व्यापारियों पर संदेह। भारतीय रिजर्व बैंक के नए गवर्नर शक्तिकांत दास के बयान पर दैनिक भास्कर की सुर्खी है, सरकार से हर मुद्दे पर चर्चा होगी लेकिन रिजर्व बैंक की स्वायत्तता भी बनाए रखेंगे।
और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर।
तेलंगाना राष्‍ट्र समिति के अध्यक्ष के चंद्रशेखर राव आज तेलंगाना के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस विधायकों ने पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी को नया मुख्यमंत्री चुनने के लिए अधिकृत किया है। खुदरा मुद्रास्फीति नवम्बर में पिछले सत्रह माह के सबसे निचले स्तर दो दशमलव तीन तीन प्रतिशत पर आ गई है। राष्‍ट्रपति रामनाथ कोविंद ने म्‍यामां के पुनर्निर्माण और आर्थिक विकास में भारत की सहायता का भरोसा दोहराया है। ब्रिटेन की प्रधानमंत्री टेरिजा मे ने कंजर्वेटिव पार्टी की नेता के तौर पर विश्वास मत हासिल कर लिया है। और भुबनेश्‍वर में हॉकी विश्वकप के क्वार्टर फाइनल में आज भारत का मुकाबला नीदरलैंड से होगा। इसके साथ ही समाचार प्रभात का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।